Good day to all of you. पिछली क्लास में आपने फॉर्मेट मेनू के बारे में सीखा था। आइए अब पिछली क्लास का रिवीजन कर लेते हैं। क्या आप बता सकते हैं पेज ओरिएंटेशन कितने प्रकार की होती है? ओरिएंटेशन दो प्रकार की होती है। पहला पोर्ट्रेट, दूसरा लैंडस्केप। क्या आप बता सकते हैं ड्रॉप कैप्स का उपयोग क्यों करते हैं? ड्रॉप कैप्स की मदद से आप अपने टेक्स्ट पैराग्राफ के पहले वर्ड अथवा कैरेक्टर को एक बड़े वर्ड में कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं ब्लिंकिंग का उपयोग क्यों करते हैं? ब्लिंकिंग की मदद से आप अपने सेलेक्ट किए हुए पैराग्राफ को ब्लिंक करा सकते हैं, जिससे कि आपका पैराग्राफ बार-बार आएगा और जाएगा। अब आप सभी अपने कंप्यूटर को ऑन करें और फिर राइटर की फाइल को बताए गए किसी भी तरीके से ओपन करें। अगर ओपन करने में कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से ओपन करना सीखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि कमांड के द्वारा हम राइटर के फाइल को कैसे ओपन करते हैं। इसके लिए आपको अपने कीबोर्ड में विंडो बटन को ढूंढना होता है और उसे अपने लेफ्ट हैंड की एक फिंगर से दबा के रखना होगा। जैसे ही आप उसे विंडो दबा के रखेंगे उसके बाद आर के बटन को दबाएं, एक बॉक्स ओपन होगा। इस बॉक्स के अंदर आपको अगर ब्लैंक दिख रहा है तो ठीक है, अगर नहीं तो उसको बैक स्पेस से डिलीट करके जो भी लिखा हुआ है उसके अंदर आप एस राइटर को टाइप करें। और फिर ओके के बटन पे क्लिक करें या एंटर बटन का प्रयोग करें, जिससे कि आपका राइटर का फाइल डायरेक्टली ओपन हो जाएगा। आइए जानते हैं आज की क्लास में आप क्या सीखेंगे। आज की क्लास में आप फॉर्मेट मेनू के ऑप्शन के बारे में सीखेंगे, जैसे कि चेंज केस क्या होता है, टेबल क्या होता है, टेबल को कैसे इंसर्ट करते हैं, रो और कॉलम क्या होती हैं, रो और कॉलम को इंसर्ट कैसे करते हैं, टेबल को डिलीट कैसे करते हैं, मर्ज सेल क्या होता है, स्प्लिट सेल क्या होता है, ऑटो फॉर्मेट का उपयोग क्यों करते हैं। आइए आज की कक्षा को शुरू करते हैं। अब सामने दिए गए पैराग्राफ को टाइप करें। अब आप फॉर्मेट मेनू के चेंज केस के ऑप्शन के बारे में सीखेंगे। चेंज केस की मदद से आप अपने लिखे हुए पैराग्राफ को कैपिटल में कर सकते हैं या लोअर केस में कर सकते हैं या फिर आप सेंटेंस केस में कर सकते हैं।
आइए अब लोअर केस के बारे में सीखते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि लोअर केस से क्या होता है? लोअर केस से आप लाइन या पैराग्राफ के सभी लेटर को स्मॉल लेटर में बदल सकते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि लोअर केस का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि लोअर केस ऑप्शन का उपयोग कैसे करते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पैराग्राफ को सेलेक्ट करें, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आए, यहाँ पे क्लिक करें। उसके बाद चेंज केस लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आए पॉइंटर को, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद इसके ठीक सामने ऐसे पॉइंटर को लेकर आए और फिर लोअर केस पर क्लिक कर दें, जिससे कि आपके टेक्स्ट जो है लोअर केस में हो जाएंगे। तो इस तरह से आप लोअर केस का उपयोग कर सकते हैं। आइए अब सेंटेंस केस के बारे में सीखें। क्या आप बता सकते हैं कि सेंटेंस केस क्या होता है? सेंटेंस केस में लाइन का पहला लेटर कैपिटल में होता है, लेकिन आपके पेज में पहले से ही सेंटेंस केस सेलेक्ट होता है। वीडियो को देखकर सेंटेंस केस का अभ्यास करें। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि सेंटेंस केस का उपयोग कैसे करते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पैराग्राफ को सेलेक्ट करें, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएं, यहाँ पे क्लिक करें। उसके बाद चेंज केस लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर उसके ठीक सामने ऐसे अपने पॉइंटर को लेकर आएं, फिर सेंटेंस केस पर क्लिक कर दें, जिससे कि आपका पैराग्राफ सेंटेंस केस के व्यू में आ जाएगा। तो इस तरह से आप सेंटेंस केस का उपयोग कर सकते हैं। अगला ऑप्शन अपर केस का आता है। क्या आप बता सकते हैं अपर केस से क्या होता है? अपर केस से आप लाइन या पैराग्राफ के सभी लेटर को कैपिटल लेटर में बदल सकते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि अपर केस का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि अपर केस का उपयोग कैसे करते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पैराग्राफ को सेलेक्ट करें। उसके बाद अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएं, यहाँ पे क्लिक करें।
फिर अपने पॉइंटर को चेंज केस लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएँ। उसके बाद ठीक इसके सामने ऐसे पॉइंटर को लेकर आएँ और फिर अपर केस पर क्लिक कर दें, जिससे कि आपका पैराग्राफ जो है उसके टेक्स्ट सारे कैपिटल लेटर में हो जाएंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस तरह से आप कैपिटल लेटर या अपर केस का उपयोग कर सकते हैं। अगला ऑप्शन कैपिटलाइज एवरी वर्ड का है। क्या आप बता सकते हैं कि कैपिटलाइज एवरी वर्ड से क्या होता है? इससे आप लाइन या पैराग्राफ के हर एक वर्ड के पहले लेटर को कैपिटल लेटर में बदल सकते हैं। आइए वीडियो को देखकर कैपिटलाइज एवरी वर्ड का उपयोग करना सीखें। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि कैपिटलाइज एवरी वर्ड का उपयोग कैसे करते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पैराग्राफ को सेलेक्ट करें, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएं, यहाँ पर क्लिक करें। उसके बाद चेंज केस पर लेकर आएं और फिर ठीक उसके बाद इसके सामने ऐसे पॉइंटर को लेकर आएं। उसके बाद कैपिटलाइज एवरी वर्ड पे अपने पॉइंटर को लेकर आएं और फिर क्लिक कर दें, जिससे कि आपके पैराग्राफ के टेक्स्ट के हर एक वर्ड का पहला वर्ड कैपिटल लेटर में आ जाएगा। तो इस तरह से आप कैपिटलाइज एवरी वर्ड का उपयोग कर सकते हैं। अब अगला ऑप्शन है टोगल केस। क्या आप बता सकते हैं टोगल केस का उपयोग क्यों करते हैं? टोगल केस से आप लाइन या पैराग्राफ के पहले लेटर, स्मॉल लेटर और बाकी सभी को बड़े लेटर में बदल सकते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि टोगल केस का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि टोगल केस का उपयोग कैसे करते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पैराग्राफ को सेलेक्ट करें, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद अपने पॉइंटर को फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएं, यहाँ पर क्लिक करें, फिर अपने पॉइंटर को चेंज केस पर लेकर आएं। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करें, जिससे कि आपके पैराग्राफ के हर एक वर्ड के बीच में कैपिटल लेटर, स्मॉल लेटर आ जाएगा। तो इस तरह से आप टोगल केस का उपयोग कर सकते हैं।
क्या आप जानते हैं कि टेबल क्या होती है और इसका उपयोग क्यों करते हैं? टेबल रो और कॉलम से मिलकर बनती हैं या आपकी मैथ की notebook की तरह दिखाई देती हैं, जिसके अंदर बहुत सारे बॉक्स होते हैं। टेबल का उपयोग बहुत से कार्यों के लिए करते हैं, जैसे कि लिस्ट बनाने के लिए, ऑफिस के कार्यों के लिए, रिपोर्ट कार्ड, कैलेंडर, स्टूडेंट के मार्क्स या उनके डिटेल इत्यादि बनाने के लिए करते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि रो और कॉलम क्या होता है। अब आप सामने दिखाए गए चित्र को ध्यान से देखें। यहाँ पर हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल रो और कॉलम कौन से होते हैं यह दिखाया गया है। दिए गए चित्र में लेफ्ट से राइट के तरफ जो बॉक्स दिखाई दे रहा है उन्हें रो कहते हैं, जो कि हॉरिजॉन्टल या हॉरिजॉन्टली होता है, और जो अप टू डाउन की तरफ बॉक्स होते हैं उसे कॉलम कहते हैं। आइए अब सीखते हैं कि टेबल को इंसर्ट कैसे करते हैं। टेबल को आप तीन तरीके से ओपन कर सकते हैं। पहला, आप इंसर्ट मेनू के टेबल ऑप्शन का उपयोग करके, दूसरा, आप टेबल मेनू के इंसर्ट ऑप्शन का उपयोग करके, तीसरा, इसके लिए आप शॉर्टकट कमांड का भी उपयोग करके ओपन कर सकते हैं, जो कि कंट्रोल प्लस एफ ट्वेल्व होता है। आइए अब वीडियो को देखकर तीनों तरीके से टेबल को ओपन करना सीखते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि टेबल को कैसे इंसर्ट करते हैं। टेबल को आप दो तरीके से इंसर्ट कर सकते हैं, एक स्टेप वाइज और एक शॉर्टकट कमांड के द्वारा। अभी आप स्टेप वाइज के विधि के द्वारा सीखेंगे और आगे के वीडियो में शॉर्टकट कमांड के द्वारा टेबल को क्रिएट करना सीखेंगे। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को मेनू बार के टेबल लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएँ, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है, और यहाँ पर क्लिक कर दें। उसके बाद आप इंसर्ट लिखे हुए ऑप्शन पे पॉइंटर को लेकर आएँ, फिर टेबल लिखे हुए ऑप्शन पे पॉइंटर को ले जाएं और यहाँ पर क्लिक कर दें, जिससे कि एक बॉक्स ओपन होगा। इस बॉक्स के अंदर यहाँ पे पॉइंटर को लेकर आएं। यहाँ पे देखें दो ऑप्शन है, कॉलम और रो। जैसे कि आप सभी जानते हैं, टेबल कॉलम और रो को मिलाकर बनती हैं। तो अब हमें जितने कॉलम देने हैं यहाँ से दे सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो कॉलम का नंबर बढ़ेगा और नीचे वाले पे क्लिक करेंगे तो कम होगा, क्योंकि हमें यहाँ पे जितना भी टेबल आपको बनाना है उसका नंबर दीजिए, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है।
फिर रो का नंबर दीजिए और उसके बाद ओके पर क्लिक कर दीजिए, जिससे कि टेबल आपके राइटर के पेज पर इंसर्ट हो जाएगा। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि टेबल के द्वारा हम स्टूडेंट का रिकॉर्ड बना सकते हैं, तो इसमें हम स्टूडेंट के रिकॉर्ड को टाइप करेंगे। सबसे पहले वाले सेल में नेम टाइप करेंगे, उसके बाद रोल नंबर, फिर अगले वाले सेल में जाएंगे। अगले वाले सेल में जाने के लिए आप कीबोर्ड में टैब की का उपयोग करेंगे या फिर एरो की का उपयोग करेंगे। उसके बाद अब सब्जेक्ट का नाम देंगे यहाँ पे, जो भी सब्जेक्ट हो। अब आपको नीचे आना है नेम वाले सेल के नीचे, तो अपने पॉइंटर को ऐसे लेकर आए माउस के द्वारा और यहाँ पे रखें और फिर लेफ्ट बटन को क्लिक कर दें। अब आप स्टूडेंट के नाम को टाइप करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इस तरह से नाम को टाइप कर लें। नीचे जाने के लिए आप एरो की का उपयोग करें। अब आपको रोल नंबर वाले सेल में आना है, यानी कि उसके नीचे वाले, तो अपने पॉइंटर को यहाँ पे लेकर आए, रोल नंबर को टाइप करें, फिर अब नीचे जाना है तो डाउन एरो की का उपयोग करें, फिर नीचे जाना है, रोल नंबर टाइप करना है, फिर नीचे जाना है, रोल नंबर टाइप करना है। इस तरह से आप रोल नंबर टाइप कर सकते हैं। अब आपको हिंदी के मार्क्स देने हैं। हिंदी वाले सेल के नीचे लेकर आए पॉइंटर को, जो भी मार्क्स देना है टाइप करें, फिर नीचे, फिर नीचे, ऐसे मार्क्स देते जाएं। उसके बाद इंग्लिश वाले सेल के नीचे अपने पॉइंटर को लेकर आएं, फिर अब यहाँ भी मार्क्स टाइप करें।
फिर आप कंप्यूटर के मार्क्स को टाइप करें यहाँ पे ऐसे। इस तरह से आप टेबल के अंदर डेटा या कुछ भी टाइप कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि रो को कैसे इंसर्ट करते हैं? रो को इंसर्ट करने के लिए सबसे पहले आपको टेबल में जहाँ पे रो को इंसर्ट करना चाहते हैं, आप अपने कर्सर को उस रो से पहले वाली रो में एक बार क्लिक कर दें। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि रो को कैसे इंसर्ट करते हैं। मान लीजिए आपको एक और स्टूडेंट का रिकॉर्ड ऐड करना है, तो अब आप रो का उपयोग करेंगे या रो इंसर्ट करेंगे। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, आपका पॉइंटर यहाँ पे होना चाहिए क्योंकि इसके नीचे रो इंसर्ट करना है। उसके बाद आप अपने पॉइंटर को टेबल लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद इंसर्ट लिखे हुए ऑप्शन पे जाएंगे और फिर रो पर क्लिक कर देंगे, जिससे कि एक बॉक्स ओपन होगा। अब इस बॉक्स के अंदर दो ऑप्शन दिए गए हैं, जैसे कि इंसर्ट और पोजीशन। इंसर्ट से यह हम डिफाइन करेंगे कि हमें कितने रो चाहिए, हमें एक रो बढ़ाना है तो हम इसके अंदर एक ही रो रहने देंगे। अगर आपको ज़्यादा करना है तो इस पर क्लिक करेंगे तो बढ़ जाएगा, नीचे वाले पे क्लिक करेंगे तो ऐसे रो कम हो जाएगा। उसके बाद आता है पोजीशन। पोजीशन के अंदर दो ऑप्शन दिए गए हैं, बिफोर और आफ्टर। बिफोर का मतलब होता है जहां आपका कर्सर है उसके पहले आपको रो इंसर्ट करना है, और आफ्टर का मतलब होता है कि जहां कर्सर है आपका या जिस सेल के अंदर आपका कर्सर ब्लिंक कर रहा है उसके बाद आपको रो इंसर्ट करना है। तो इनमें से जो भी आपको सेलेक्ट करना है उसे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। क्योंकि हमें कर्सर के आगे इंसर्ट करना है रो को, तो हम आफ्टर वैसे ही सेलेक्ट रहने देंगे और फिर ओके पर क्लिक कर देंगे, जिससे कि नीचे एक और रो इंसर्ट हो जाएगा। इसके अंदर हम एक और स्टूडेंट के रिकॉर्ड को ऐड कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है।
फिर अगले सेल में जाएंगे, उसके मार्क्स को टाइप करेंगे, फिर अगले सेल में जाएंगे, फिर उसके मार्क्स को टाइप करेंगे। तो इस तरह से अगर आपको रो इंसर्ट करना है तो आप रो इंसर्ट कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं कॉलम को कैसे इंसर्ट करते हैं? कॉलम को भी आप वैसे ही इंसर्ट करेंगे जैसे आपने रो को इंसर्ट किया था। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि कॉलम कैसे इंसर्ट करते हैं। कॉलम इंसर्ट करने के लिए आप सभी अपने पॉइंटर को टेबल लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएं, यहाँ पर क्लिक करें। अब इस बॉक्स के अंदर इंसर्ट लिखे हुए ऑप्शन पर जाएं और फिर इस बॉक्स के अंदर कॉलम लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक कर दें, जिससे कि एक बॉक्स आएगा। इस बॉक्स में भी आपको दो ऑप्शन दिए गए हैं, इंसर्ट और पोजीशन। इंसर्ट से आपको यह डिफाइन करना है कि आपको कितने कॉलम इंसर्ट करने हैं। अगर आपको कॉलम के नंबर को बढ़ाना है तो इस ऊपर वाले पे क्लिक करेंगे, अगर कम करना है तो इस नीचे वाले पे क्लिक करेंगे। उसके बाद होता है पोजीशन। पोजीशन का मतलब होता है कि आपको जो कॉलम इंसर्ट करना है वह कहाँ पर करना है, आपके कर्सर के बाद में या कर्सर के पहले। बिफोर का मतलब होता है कि कर्सर के पहले एक और कॉलम इंसर्ट हो जाए, और आफ्टर का मतलब होगा कि कर्सर जहां है उसके आगे एक और कॉलम इंसर्ट हो जाए। क्योंकि हमें आगे इंसर्ट करना है तो हम आफ्टर पे रहने देंगे और फिर ओके पर क्लिक कर देंगे, तो एक और कॉलम इंसर्ट हो जाएगा। इस तरह से आप कॉलम को इंसर्ट कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो टाइप कर सकते हैं, एक और सब्जेक्ट का नाम टाइप कर सकते हैं और उनके मार्क्स को भी दे सकते हैं। आइए अब डिलीट सब मेनू के बारे में सीखते हैं। डिलीट से आप टेबल, रो और कॉलम को डिलीट कर सकते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि डिलीट कैसे करते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि रो और कॉलम को डिलीट कैसे करते हैं। मान लीजिए अगर आपको रो को डिलीट करना है या जिस रो को डिलीट करना है वहाँ पे अपने कर्सर को रखें और फिर अपने पॉइंटर को टेबल लिखे हुए मेनू बार के ऑप्शन पर लेकर आएँ, यहाँ पर क्लिक करें। उसके बाद डिलीट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएँ, फिर रो लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक कर दें, जिससे कि आपका वह पूरा रो डिलीट हो जाएगा जहां आपका कर्सर होगा।
तो इस तरह से आप रो को डिलीट कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आपको कॉलम को डिलीट करना है तो जिस कॉलम को डिलीट करना है वहाँ पे अपने कर्सर को रखें, जैसे वीडियो में आपको दिखाया जा रहा है। फिर उसके बाद अपने पॉइंटर को टेबल लिखे हुए ऑप्शन पे लेकर आएँ, फिर डिलीट पे जाएँ और कॉलम पे क्लिक कर दें, जिससे कि कॉलम डिलीट हो जाएगा। तो इस तरह से आप रो और कॉलम को डिलीट कर सकते हैं।
अब आप सेलेक्ट ऑप्शन के बारे में सीखें। सेलेक्ट की मदद से आप अपने पूरे टेबल, रो और कॉलम को सेलेक्ट करना सीखेंगे। वीडियो को देखकर सीखते हैं कि सेलेक्ट कैसे करते हैं।
आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि टेबल को सेलेक्ट कैसे करते हैं। टेबल को सेलेक्ट करने के लिए आप सभी अपने पॉइंटर को टेबल लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएँ, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करें, फिर आप सेलेक्ट लिखे हुए ऑप्शन पे पॉइंटर को ले जाएँ और टेबल पे क्लिक कर दें। जैसे ही आप टेबल पे क्लिक करेंगे आपका पूरा टेबल सेलेक्ट हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आपको रो को सेलेक्ट करना है तो आपको जिस रो को सेलेक्ट करना है उस रो में आप अपने कर्सर को रखें, फिर टेबल पे जाएं, उसके बाद सेलेक्ट लिखे हुए ऑप्शन पे आएं, फिर रो पर क्लिक कर दें, जिससे कि जहां आपका कर्सर होगा वह पूरा रो सेलेक्ट हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आपको कोई कॉलम सेलेक्ट करना है तो उस कॉलम के सेल के अंदर अपने पॉइंटर को रखें, फिर अपने पॉइंटर को टेबल पे लेकर जाएं, सेलेक्ट पर जाएं, उसके बाद कॉलम लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक कर दें, जिससे कि वह पूरा कॉलम सेलेक्ट हो जाएगा। अगर मान लीजिए आपको कोई पार्टिकुलर सेल सेलेक्ट करना है तो उस सेल के अंदर अपने पॉइंटर को रखें, टेबल पे जाएं, सेलेक्ट और फिर सेल पर क्लिक कर दें, एक सेल सेलेक्ट हो जाएगा। तो इस तरह से आप सेलेक्ट कर सकते हैं।
आइए अब मर्ज सेल के बारे में सीखते हैं। क्या आप जानते हैं कि मर्ज सेल क्या होता है? मर्ज का मतलब होता है मिलाना या एक करना। मर्ज सेल का उपयोग दो या उससे अधिक सेल को एक सेल में करने के लिए करते हैं। आइए वीडियो को देखकर मर्ज सेल का उपयोग करना सीखें।
आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि मर्ज सेल का उपयोग कैसे करते हैं। इसके लिए सबसे पहले आप यह देखेंगे कि आपको कौन से सेल को मर्ज करना है। मान लीजिए हमें इस टेबल के अंदर हिंदी और इंग्लिश वाले सेल को मर्ज करना है, तो हम अपने कर्सर को इस सेल के अंदर रखेंगे जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद इसे सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के लिए आप अपने टच पैड या माउस के लेफ्ट बटन को दबा के रखेंगे और फिर इसे ऐसे ड्रैग करेंगे। ड्रैग करने के बाद यह सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आप टेबल के अंदर जाएंगे यहाँ पे और फिर मर्ज सेल पर क्लिक कर देंगे, जिससे कि यह दोनों सेल आपस में जुड़ जाएगा, यानी कि मर्ज हो जाएगा। इस तरह से आप मर्ज सेल कर सकते हैं या मर्ज सेल का उपयोग कर सकते हैं।
आइए अब स्प्लिट सेल का उपयोग करना सीखें। क्या आपको पता है स्प्लिट का मतलब क्या होता है? स्प्लिट का मतलब होता है अलग करना या टुकड़ों में बांटना। स्प्लिट सेल से आप एक सेल को एक से अधिक सेल में बदल सकते हैं अथवा टुकड़े में कर सकते हैं। आप चाहें तो सेल को हॉरिजॉन्टली या वर्टिकल में बांट सकते हैं। स्प्लिट सेल का उपयोग कैसे करते हैं यह दिखाया जा रहा है, वीडियो की मदद से सीखें।
आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि स्प्लिट सेल का उपयोग कैसे करते हैं। स्प्लिट सेल से आप एक सेल को दो भागों में बांट सकते हैं। जैसे मान लीजिए अगर आपको किसी सेल को दो भाग में बांटना है, जैसे कंप्यूटर वाले सब्जेक्ट को दो भाग में बांटना है, तो हम अपने कर्सर को कंप्यूटर वाले सेल के अंदर लेकर आएंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद अपने पॉइंटर को हम टेबल लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएंगे और फिर स्प्लिट सेल लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे, जिससे कि एक बॉक्स ओपन होगा। अब इस बॉक्स के अंदर आपको दो ऑप्शन दिए गए हैं, पहला स्प्लिट और दूसरा डायरेक्शन। स्प्लिट वाले में स्प्लिट का मतलब होता है कि आप, आपको इस सेल को कितने भाग में बांटना है। जैसे कि लिखा हुआ है स्प्लिट सेल इनटू, आप इस सेल को दो भाग में बांटना चाहते हैं, तीन भाग में बांटना चाहते हैं, चार भाग में, जितना भी आपको करना है बढ़ाना है यहाँ से ऊपर से बढ़ा सकते हैं। अगर कम करना है तो नीचे से ऐसे कम कर सकते हैं। हमें इस सेल को दो भाग में बांटना है तो हम स्प्लिट सेल इनटू टू रखेंगे। उसके बाद आता है डायरेक्शन। डायरेक्शन से यह होता है कि आपको जो आप बांटेंगे अपने सेल को या स्प्लिट करेंगे, उसे किस व्यू में रखना चाहते हैं, हॉरिजॉन्टली या वर्टिकली। आपको इनमें से जो भी डायरेक्शन रखना हो उसे सेलेक्ट करें। जैसे मान लीजिए हमें वर्टिकली रखना है तो हम वर्टिकली को सेलेक्ट करेंगे और फिर ओके पर क्लिक कर देंगे, तो वह सेल दो भाग में वर्टिकली बढ़ जाएगा। इस तरह से आप स्प्लिट सेल का उपयोग कर सकते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि एक स्टूडेंट के मार्क्स का टोटल कैसे निकालते हैं या फिर टोटल कैसे निकालते हैं। कॉलम इंसर्ट करने के लिए आप सभी अपने पॉइंटर को टेबल लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएँ, यहाँ पर क्लिक करें। अब इस बॉक्स के अंदर इंसर्ट लिखे हुए ऑप्शन पे जाएँ और फिर इस बॉक्स के अंदर कॉलम लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक कर दें, जिससे कि एक बॉक्स आएगा। इस बॉक्स में भी आपको दो ऑप्शन दिए गए हैं, इंसर्ट और पोजीशन। इंसर्ट से आपको यह डिफाइन करना है कि आपको कितने कॉलम इंसर्ट करने हैं। अगर आपको कॉलम के नंबर को बढ़ाना है तो इस ऊपर वाले पे क्लिक करेंगे, अगर कम करना है तो इस नीचे वाले पे क्लिक करेंगे। उसके बाद होता है पोजीशन। पोजीशन का मतलब होता है कि आपको जो कॉलम इंसर्ट करना है वह कहाँ पर करना है, आपके कर्सर के बाद में या कर्सर के पहले। क्योंकि हमें आगे इंसर्ट करना है तो हम आफ्टर पे रहने देंगे और फिर ओके पर क्लिक कर देंगे, तो एक और कॉलम इंसर्ट हो जाएगा। अगर आप चाहें तो टाइप कर सकते हैं, एक और सब्जेक्ट का नाम टाइप कर सकते हैं और उनके मार्क्स को भी दे सकते हैं। आप अपने पॉइंटर को टोटल वाले सेल के नीचे यहाँ पर क्लिक करेंगे और उसके बाद टोटल के लिए फॉर्मूला टाइप करेंगे, जो कि होता है इक्वल टू यानी कि बराबर का साइन और फिर एस यू एम सम। उसके बाद आप सभी अपने पॉइंटर को जहाँ से सब्जेक्ट के मार्क्स शुरू हो रहे हैं वहाँ पे अपने पॉइंटर को रखेंगे या लाएंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। और फिर यहाँ से ऐसे माउस या टचपैड के लेफ्ट बटन को दबा के रखेंगे और फिर उसे ठीक उसी बॉक्स के अंदर जिस स्टूडेंट का मार्क्स आप निकाल रहे हैं उसी के सेल के अंदर सीधा रखेंगे और उसे ड्रैग करेंगे, जिससे कि जितने भी मार्क्स या जितने भी सब्जेक्ट होंगे वह सारे सेलेक्ट हो जाएंगे और टोटल वाले सेल के नीचे ऐसे लिखे हुआ आ जाएगा। उसके बाद आप एंटर बटन का उपयोग करेंगे, जिससे कि टोटल हो जाएगा। तो इस तरह से आप टोटल को निकाल सकते हैं। अब फिर से अपने पॉइंटर को नीचे वाले सेल में लेकर आएँगे या अपने कर्सर को नीचे वाले सेल में लेकर आएँगे, टोटल निकालेंगे, जो कि फॉर्मूला होता है इक्वल टू यानी कि बराबर का साइन एस यू एम, और फिर अपने पॉइंटर को दूसरे स्टूडेंट के मार्क्स जहाँ से सब्जेक्ट शुरू हो रहे हैं या सब्जेक्ट के मार्क्स जहाँ से शुरू हो रहे हैं उनको सेलेक्ट करेंगे। आप सभी अपने टच पैड या माउस के लेफ्ट बटन को दबा के रखें और फिर उसे ड्रैग करके ऐसे सीधा लेकर आएं। ध्यान रहे कि जिस स्टूडेंट का मार्क्स निकाल रहे हैं या मार्क्स का टोटल कर रहे हैं उसी का सेल सेलेक्ट हो, दूसरा सेल सेलेक्ट ना हो। और उसके बाद एंटर बटन का उपयोग कर दें, जिससे कि दूसरे स्टूडेंट का भी मार्क्स का टोटल आ जाएगा। अब फिर आप तीसरे स्टूडेंट का टोटल निकालें। अपने कर्सर को नीचे वाले सेल में लेकर आएं, सम का फॉर्मूला टाइप करें इक्वल टू एस यू एम। फिर अब आप अपने पॉइंटर को यहाँ पर लेकर आएं और फिर इसे सेलेक्ट करें। जैसे कि सेलेक्ट करने का मेथड, अपने टच पैड या माउस के लेफ्ट बटन को दबा के रखना है और इसी सेल के बराबर ऐसे ड्रैग करना है। फिर एंटर बटन का उपयोग कर देना है, जिससे कि यह टोटल आ जाएगा। फिर से अब आप चौथे स्टूडेंट का टोटल निकालें, नीचे वाले सेल में लेकर आए पॉइंटर को, सम का फॉर्मूला टाइप करें। उसके बाद इनके सब्जेक्ट के मार्क्स को सेलेक्ट करें ऐसे जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, और फिर आप एंटर बटन का उपयोग कर दें। तो इस तरह से आप टोटल निकाल सकते हैं।
आइए अब ऑटो फॉर्मेट के बारे में सीखना शुरू करते हैं। ऑटो फॉर्मेट एक ऐसा ऑप्शन होता है जिसमें पहले से ही टेबल के बहुत से डिज़ाइन उपलब्ध रहते हैं। आप इनको सिर्फ अप्लाई करके उसी फॉर्मेट में टेबल के डिज़ाइन कर सकते हैं या टेबल को डिज़ाइन कर सकते हैं।
आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि ऑटो फॉर्मेट का उपयोग कैसे करते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को टेबल के अंदर लेकर आएं।
उसके बाद यहाँ पर क्लिक करें और फिर ऑटो फॉर्मेट लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक कर दें, जिससे कि एक बॉक्स ओपन होगा। यहाँ पे टेबल के डिज़ाइन के लिए अलग-अलग ऑप्शन या विकल्प मौजूद हैं। इनमें से आपको जो भी अच्छा लगे इसे ऐसे नीचे ड्रैग करके देख सकते हैं। इनमें से आपको जो भी चाहिए उसे सेलेक्ट करें ऐसे और फिर उसे ओके कर दें। तो वह टेबल का डिज़ाइन आपके टेबल के फॉर्मेट पे आ जाएगा, यानी कि टेबल पर आ जाएगा। तो इस तरह से आप ऑटो फॉर्मेट का उपयोग कर सकते हैं।
क्योंकि आज की कक्षा यहीं पर समाप्त होती है। आप सभी राइटर की फ़ाइल को क्लोज करें और अपने कंप्यूटर को शट डाउन करें। आज की क्लास में आपने चेंज केस क्या होता है, टेबल क्या होता है, रो और कॉलम क्या होती है, रो और कॉलम को इंसर्ट कैसे करते हैं, टेबल को इंसर्ट कैसे करते हैं, मर्ज सेल क्या होता है, स्प्लिट सेल क्या होता है और सबसे लास्ट में ऑटो फॉर्मेट क्या होता है, यह सीखा।